नमस्कार, मैं प्रिया, साप्ताहिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। सबसे पहले अब हम बात करेंगे Uttarakhand subordinate service selection commission UKSSSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है state cooperative supervisor, assistant development officer, assistant seed tester, farm supervisor. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तिहत्तर है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डिग्री या डिप्लोमा एग्रीकल्चर में या इकोनॉमिक्स में या बॉटनी में या सीड प्रोडक्शन में या टेक्नोलॉजी और वर्किंग एक्सपीरियंस का होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से बयालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख नौ मार्च दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप S S S C dot U K dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Rajasthan subordinate and ministerial services selection board R S M S S B की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है computer instructor. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या दस हजार एक सौ संतावन है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मास्टर्स या बैचलर्स डिग्री इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रिकल एंड इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में या इसके समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को चार सौ पचास रुपए, ओबीसी एनसीएल को तीन सौ पचास रुपए, एससी एसटी को ढाई सौ रुपए, करेक्शन चार्जेस तीन सौ रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख नौ मार्च दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे office of commandant A M C centre and college Lucknow under Indian army की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है बार्बर, चौकीदार, cook, LDC, washerman. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या सैंतालीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास कक्षा दसवीं या टेन प्लस टू टाइपिंग का ज्ञान अंग्रेजी और हिंदी दोनों में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से पच्चीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख चौदह मार्च दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप Indian army dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Jammu and Kashmir services selection board J K S S B की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है junior assistant computer operator. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या नवासी है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन और कंप्यूटर एप्लीकेशन का अच्छा ज्ञान होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम चालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख दस मार्च दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot J K S S www.rsmssb.nic.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Assam Rifles की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है rifleman GD, havildar clerk, warrant officer, radio mechanic, havildar operator, radio and line, rifleman armour, rifleman laboratory assistant, rifleman nursing assistant, rifleman washerman, rifleman आया। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ बावन है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास दसवीं या बारहवीं आईटीआई के साथ या फिर डिप्लोमा रेलिवेंट ट्रेड में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से तेईस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख 12 मार्च 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.assamrifles.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Madhya Pradesh public service commission MPPSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है dental surgeon. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ तिरानवे है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बीडीएस या इसके समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से चालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो रिजर्व कैटेगरी जो मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं उन्हें दो सौ पचास रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख चौदह मार्च दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.mpppsc.nic.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Arunachal Pradesh public service commission APPSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है post graduate teacher PGT. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या सतहत्तर है। जहां तक सब्जेक्ट की बात है तो इसमें अंग्रेजी, हिंदी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और geography, economics, mathematics, physics, chemistry, biology, business administration, accountancy और एग्रीकल्चर है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मास्टर्स डिग्री रेलेवेंट सब्जेक्ट में सेकंड क्लास मार्क्स के साथ और बीएड की डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से पैंतीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो रेजिडेंट जो एपीएसटी के रहने वाले हैं उन्हें डेढ़ सौ रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को दो सौ रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख ग्यारह मार्च दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.appsc.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे national thermal power corporation NTPC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है GDMO medical specialist. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या संतानवे है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो इसमें paediatrics, orthopaedics, ophthalmology, radiology, ONG, pathology, ENT है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास एमबीबीएस, एमडी, एमएस, डीएनबी या पीजी डिप्लोमा रेलेवेंट स्पेशलिटी में और एक्सपीरियंस का होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो एज पर NTPC रूल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को तीन सौ रुपए, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, ईएक्सएसएम को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख सोलह मार्च दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.opalindia.co.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड BEL की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है graduate apprentice, diploma apprentice. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या 360 है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो अभ्यर्थियों के पास इलेक्ट्रॉनिक्स और communication, mechanical, electronics and telecommunication, computer science है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डिग्री या डिप्लोमा रेलिवेंट इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो एज पर अप्रेंटिसशिप रूल्स ये तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख 18 मार्च 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.opalindia.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे government medical college and hospital Chandigarh की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है senior resident casualty medical officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या चौरानवे है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो अभ्यर्थियों के पास hospital management, general medicine and surgery, anaesthesiology, cardiology, dentistry, dermatology, ENT, general medicine, general surgery, neurosurgery, obstetrics and gynaecology, ophthalmology, orthopaedics, psychiatry, paediatrics, pulmonary medicine, radio diagnosis, radiotherapy and oncology, urology है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास post graduate level medical degree जैसे कि MD, MS, MDS, MCH, DNB, DM या इसके समकक्ष रेलेवेंट डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम पैंतालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआरओबीसी को पांच सौ रुपए, एससी एसटी ईएक्सएसएम को दो सौ पचास रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख सात मार्च दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.gmch.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। एग्जाम का नाम है judicial service examination 2022। Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ तेईस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बैचलर्स डिग्री लॉ में यानी एलएलबी में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम बत्तीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर को एक हजार रुपए, एससी एसटी पीएच को दो सौ रुपए। आखिरी तारीख बीस मार्च दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप Delhi high court dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है assistant professor, associate professor, faculty. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तिरासी है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो इसमें anaesthesiology, anatomy, biochemistry, burns and plastic surgery, cardiology, cardiothoracic surgery, community medicine, conservative dentistry, orthodontics, oral surgery, dermatology, endocrinology and metabolism, ENT, forensic medicine and toxicology, gastroenterology, general medicine, general surgery, hospital administration, medical oncology, microbiology, neonatology, nephrology, neurology, neurosurgery, nuclear medicine, obstetrics and gynaecology, ophthalmology, paediatric surgery, paediatrics, pathology, pharmacology, physical medicine and rehabilitation, physiology, psychiatry, pulmonary medicine, radio diagnosis, radiotherapy, surgical gastroenterology, surgical oncology, transfusion medicine and blood bank, trauma and emergency medicine और यूरोलॉजी है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास एमडी या एमएस, पीजी या पीएचडी या एमसीएच, या डीएम या एमडीएस रिलेवेंट डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम पचास साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को पंद्रह सौ रुपए, ईडब्ल्यूएस, एसटी और एससी को बारह सौ रुपए। आखिरी तारीख पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.aiims.edu पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही साप्ताहिक रोजगार समाचार में आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।